हेलो स्टूडेंट, मेरा नाम नीरज और स्वागत है आपका ITI Tricks YouTube channel पर। स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके 2020 के ITI Exam में पूछे जाएंगे। स्टूडेंट, अभी तक आईटीआई में जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उन सभी एग्ज़ाम में जो बार बार एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उन सभी क्वेश्चन को हमने इस वीडियो में कवर किया है और इन क्वेश्चन की बहुत ज़्यादा संभावना है यही क्वेश्चन आपकी आईटीआई के एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको एम्प्लॉयबिलिटी के और भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का PDF चाहिए है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर देना, हम आपको वहां पर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का जो PDF है वह हम आपको शेयर कर देंगे। इसके अलावा आप अपना नंबर भी कमेंट कर सकते हैं तो हम आपको वह व्हाट्सएप पर भी सेंड कर देंगे। लेकिन इससे पहले प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और यह वीडियो देखने के बाद हम आपकी पूरी गारंटी ले सकते हैं कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन पेपर में आपको कोई भी फेल नहीं कर सकता है। तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में आपको छः सात चैप्टर होते हैं जिनमें से आपको इंग्लिश लैंग्वेज, कंप्यूटर नॉलेज और स्वजागरूकता, एम्प्लॉयमेंट, इस तरीके के और भी चार पांच चैप्टर होते हैं जो कि आपको पढ़ना होता है। उसके लिए आप अपनी बुक में भी देख सकते हैं। यहाँ पर हम केवल आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बताने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर आपको तीन चार क्वेश्चन ऐसे पूछ लिए जाते हैं जिनमें आपको बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत होती है। तो हम इन सारे क्वेश्चन को इस वीडियो में कवर करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। चलिए हम अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, स्वजागरूकता का बोध खाली स्थान से होता है। ऑप्शन ए है हृदय, बी है व्यक्तित्व, सी है मनुष्य और डी ऑप्शन में है समाज। दोस्तों, हमारा आंसर जानने से पहले आप अपना उत्तर ज़रूर कमेंट में करें ताकि आपको भी पता चल सके कि आप कितने आंसर सही कर पाते हैं। तो हम जानते हैं मनुष्य के व्यक्तित्व से उसकी स्वजागरूकता का बोध करा जा सकता है, इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, उच्चारण से आप क्या समझते हैं? कथन की अभिव्यक्ति, कैरेक्टर को बोलने का तरीका, शब्दावली को बोलने का तरीका या सुनना। तो हम जानते हैं जब हम कथन की अभिव्यक्ति करते हैं तो उसे उच्चारण बोला जाता है, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है, आपको अपने साक्षात्कार के लिए कब आने की योजना बनानी चाहिए? साक्षात्कार का मतलब होता है इंटरव्यू। जब आपका इंटरव्यू होता है तो आपको कम से कम तीस मिनट पहले आने की योजना बनानी चाहिए, इसलिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, इतने ही सरल क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों, अगर आपको बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप कमेंट में ज़रूर लिख देना कि आप इनमें से कितने आंसर सही कर पाए हैं। चौथा क्वेश्चन है जो कि आपको इंग्लिश लैंग्वेज से पूछा गया है, Sun rise in the east, इसमें कौन सा टेंस है? दोस्तों जितने भी टेंस होते हैं वहाँ से एक ना एक क्वेश्चन आ ही जाता है, तो आप टेंस को ज़रूर से ध्यान से पढ़ लीजिएगा। इस क्वेश्चन में आप देख सकते हैं राइज में यहाँ पर ई एस लिखा है, तो हम जानते हैं सिंपल प्रेजेंट टेंस में एस या ई एस लगा होता है, इसलिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा। पांचवा जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है? तो इसका आंसर तो आपको पता ही होना चाहिए कि सीपीयू को कंप्यूटर का दिमाग कहा जाता है। दोस्तों एम्प्लॉयबिलिटी स्किल के क्वेश्चन में सीपीयू का फुल फॉर्म भी बहुत बार पूछा गया है, जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, तो आप इसे ज़रूर ध्यान से याद कर लेना। सीपीयू का full form central processing unit. Question है, निम्न में से कौन सा नॉन वर्बल संचरण का प्रकार है? यह क्वेश्चन आपको कम्युनिकेशन स्किल से लिया गया है, यहाँ से भी आपको दो तीन क्वेश्चन देखने मिल जाएंगे। तो इसका आंसर हम आपको बताते हैं, ए ऑप्शन सही है, क्योंकि जो शारीरिक हाव भाव होते हैं, जैसे हम इशारे से कुछ भी बोलते हैं, तो यह नॉन वर्बल संचरण के अंतर्गत आता है, इसलिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है, सभी से प्रार्थना है कि समय पर पहुँचें, इस वाक्य का सही अंग्रेजी अनुवाद क्या होगा? अगर आपको थोड़ी बहुत भी इंग्लिश आती है तो इसका आंसर आप बता सकते हैं। सभी से प्रार्थना है कि समय पर पहुँचें, तो इसको हम जब इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे तो इसके लिए डी ऑप्शन सही होगा, all are requested to reach in time. आठवां क्वेश्चन देखते हैं, संदेश वह संकेतक है जो खाली स्थान कार्य करता है। दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ क्वेश्चन ऐसे अलग से लग रहे होंगे क्योंकि अभी तक आपने एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की पढ़ाई नहीं की है, तो आप वीडियो को बीच में ना छोड़ें क्योंकि आगे बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हम देखते हैं, ग्राही के लिए प्रेरक की तरह संदेश कार्य करता है, मतलब ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, एम एस वर्ड में कॉपी कमांड की शॉर्टकट की है। दोस्तों आईटीआई के एग्जाम में शॉर्टकट की से एक दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, तो जितने भी शॉर्टकट की आप याद कर सकते हैं ज़रूर कर लेना। इसका आंसर है बी, क्योंकि कंट्रोल प्लस सी से हम कॉपी कर सकते हैं। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या कंप्यूटर का आउटपुट उपकरण है? जितने भी इनपुट और आउटपुट उपकरण हैं आपको याद होने चाहिए, क्योंकि यहाँ से भी एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो कंप्यूटर का आउटपुट यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रिंटर होता है, तो यह आपका आउटपुट उपकरण हो जाएगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, बैंकिंग प्रक्रिया में कौन सा दस्तावेज पहचान पत्र के रूप में मान्य नहीं है? यहाँ पर आप ऑप्शन में क्लियर देख सकते हैं, पासपोर्ट फ़ोटो, यह आपको पहचान पत्र के रूप में मान्य नहीं होगी, जबकि आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और वोटर आईडी, यह सब आपके पहचान पत्र के रूप में मान्य हो जाएंगे।
बारहवां क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर नेटवर्क जो राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय सीमा में फैला होता है क्या कहलाता है? यहाँ पर आपको लैन और वैन, यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा गया है तो इनका फुल फॉर्म भी आपको याद होना चाहिए। लैन का फुल फॉर्म होता है लोकल एरिया नेटवर्क और डब्ल्यू ए एन का फुल फॉर्म होता है वाइड एरिया नेटवर्क। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर है बी, वाइड एरिया नेटवर्क। तेरहवां क्वेश्चन है जो कि आपको पर्यावरण से संबंधित पूछा गया है, निम्नलिखित में से क्या ऊर्जा का नवीनीकरण स्रोत है? डी ऑप्शन में लिखा हुआ है पवन ऊर्जा, यह आपका नवीनीकरण स्रोत है। चौदहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा गुड बाय कहने से संबंधित है? जब भी हम किसी से सी यू सुन बोलते हैं तो उसके साथ में गुड बाय भी बोल सकते हैं, लेकिन हम गुड मॉर्निंग के साथ या वेरी गुड या हाउ आर यू के साथ में गुड बाय कभी भी नहीं बोलते हैं, तो इसलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, बोलने में क्या चीज़ बाधक है? दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है तो इसको तो आप ज़रूर याद कर लेना। बोलने में क्या चीज़ बाधक है, तो घबराहट इसका आंसर हो जाएगा, मतलब सी ऑप्शन। सोलहवां क्वेश्चन है, इनमें से उद्यमी का कार्य क्या है? वितरण व्यवस्था तैयार करना, पूंजी की व्यवस्था करना, उपक्रम का प्रबंध। अगर आप एक उद्यमी हैं तो यह सभी कार्य आपको करने होंगे, मतलब डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अच्छा संप्रेषण है? आप खुद भी सोच सकते हैं, अगर संदेश स्पष्ट और सीधा है तो इसे हम अच्छा संप्रेषण बोलेंगे, मतलब ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सर्च इंजन है? बहुत ही सरल क्वेश्चन है, अगर आपको इनका आंसर पता है तो आप कमेंट में ज़रूर लिख देना। तो गूगल आपका सर्च इंजन होता है, मतलब डी ऑप्शन सही हो जाएगा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कौन सा गैस उत्तरदायी होता है? बी ऑप्शन में देख सकते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए कार्बन डाइऑक्साइड उत्तरदायी होता है। यहाँ पर कभी-कभी आपको ऑप्शन में सी ओ टू भी लिखा मिल जाएगा, तो इसे भी आप याद कर लेना कि सी ओ टू को ही कार्बन डाइऑक्साइड बोला जाता है। बीसवां क्वेश्चन है, साक्षात्कार शिष्टाचार के अंतर्गत निम्नलिखित में से क्या डू की श्रेणी में आता है? मतलब जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो आपको क्या करना है वहाँ पर। तो सी ऑप्शन में आप देख सकते हैं शांत स्वभाव आपका होना चाहिए, तो यह आपको साक्षात्कार के शिष्टाचार के अंतर्गत आएगा, मतलब सी ऑप्शन सही हो जाएगा। इक्कीसवां क्वेश्चन है, इंटरनेट पर किया गया कोई अवैध कार्य क्या कहलाता है? इसका आंसर तो आपको पता ही होगा, साइबर क्राइम, मतलब बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बाईसवां क्वेश्चन जो कि आपको फिल इन द ब्लैंक्स में पूछा गया है, ही हैज़ गोट खाली स्थान मनी। तो यहाँ पर आपको खाली स्थान की जगह क्या आएगा यह भरना है, तो मनी के साथ में आपको मच लगा सकते हैं, मतलब डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। He has got much money, मतलब उसे बहुत सारा पैसा मिला। तेईसवा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हमेशा आपको पूछा जाएगा, रैम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसी के साथ में आपको रोम का भी फुल फॉर्म याद कर लेना है जो कि होता है read only memory, D option में जो लिखा हुआ है।
ठीक है, इसका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। चौबीसवां क्वेश्चन है, पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों पाँच जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, मतलब डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां जो कि लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सरल है, क्लॉक में कौन सा स्वर है? यहाँ पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज में जो स्वर और व्यंजन होते हैं, मतलब वॉवल्स यहाँ पर बताना है। तो क्लॉक में आप देख सकते हैं ओ जो लेटर लिखा हुआ है वह आपका स्वर है, मतलब वॉवल्स है, इसीलिए बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपने सभी दोस्तों में से शेयर ज़रूर कर देना, ताकि हमारी मेहनत भी सफल हो सके और उन तक भी यह मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पहुंच सकें, ताकि वह भी अपने एग्ज़ाम में पास हो सकें। और आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, ताकि आईटीआई से संबंधित आने वाली सभी अपडेट आप तक पहुंच सकें। आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।